स्वागत है जी आपका Sports Hour पर। एनालिसिस करेंगे जो प्रेस कॉन्फ्रेंस कंडक्ट की गई थी भाई इंजमाम उल हक ने, जो कि चीफ सेलेक्टर है पाकिस्तान के। वर्ल्ड कप स्क्वाड का ऐलान हुआ। राहुल, लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे कि कुछ बड़े चेंजेस देखने को मिलेंगे क्योंकि एशिया कप में जो डिबेकल हुआ, लेकिन बाबर ने वहां पर इंटरप्ट करा था। मतलब ऐसे रिपोर्टली सामने आया कि बाबर चाहते थे कि मैं अपनी टीम में ज्यादा बदलाव नहीं चाहता।
और आकाश भाई, ये पहले भी हमने आपको बताया, जब सुबह हम कर रहे थे आपको टीम बताई, हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस का जिक्र हमने किया था वहां पर भी, और कहीं ना कहीं सारी चीजें सामने निकल कर आई कि इंजमाम ने जिस तरीके से बोला कि वहां पर आपने देखा कि शान मसूद के लिए बोला, तो बड़ी मतलब आप बोलोगे बड़ी चालाकी से बयान दिए, हाँ जी हाँ जी करते करते इन्होंने सारी बातें छुपा ली, इन्होंने
हम्म हाँ, मतलब किसी को आपने क्लियर कट उसका सही रीजन भी नहीं दिया और प्रेस कॉन्फ्रेंस भी निकाल दी।
सही रीजन भी नहीं दिया। उनसे शान मसूद के बारे में पूछा गया या बाकी के सवालों की जब हम बात करते हैं ओपनिंग की, मोहम्मद आमिर पर, हसन अली पर क्या बोले, तो सारी स्पिनर्स पर क्या बोले वहां पर, तो इन्होंने साफ तौर पर बोला कि भाई जैसे हम बात करते हैं वहां पर सबसे पहले हसन अली की बात करते हैं।
मोहम्मद आमिर पर क्या बोले, हसन अली के इंक्लूजन पर, स्पिनर्स पर क्या बोले। हम्म
जब उनसे सवाल किया गया कि जमान खान आपके पास तो एशिया कप के श्रीलंका के अगेंस्ट जो इनका एक नॉकआउट मैच था उसमें काफी अच्छी बॉलिंग करी, तो उन्होंने, उन्होंने साफ तौर पर बोला कि भाई हमारे पास पहले से ही हम हसन अली के लिए जा रहे थे, उनके फिंगर में इंजरी थी, इस वजह से हमने जमान खान को बैक किया, लेकिन जमान खान हमारे रिजर्व में है, वहां पर जब जरूरत पड़ेगी तो वो आ जाएगी।
हम्म इंजरी थी,
फिर उसके बाद बात करते हैं आपके Imad आमिर पर हमने बात करी, फिर हम बात करते हैं वहां पर बाकी प्लेयर्स पर इन्होंने बात करी, तो इन्होंने साफ तौर पर कहा कि भाई डोमेस्टिक में अच्छा करना होता है, आपको देखना होता है, हम टीम से ज्यादा छेड़छाड़ नहीं करना चाहते, इसी टीम के साथ हम वर्ल्ड कप कर खेलना चाहते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, हम्म बिल्कुल बिल्कुल, हम्म कंसिस्टेंटली देखिए यही बात है। हसन अली का नाम बस जैसे क्योंकि आपका 50 ओवर का वर्ल्ड कप है, वो चाहते थे कि एक एक्सपीरियंस आपके पास हो। उन्होंने अपने इंजर्ड बॉलर्स का भी वहां पर जिक्र किया कि ईसानुल्लाह की चाहे इंजरी हो और जो बाकी आपके कंटेंडर्स थे आपके पास ऑप्शंस कम थे, और हसन अली उनके आप कह सकते हैं कि इंजमाम की पहली प्रेफरेंस उनको ही थी, पर जैसे कि उन्होंने कहा था कि भाई उनका इंजरी कंसर्न था इसलिए जमान को मौका मिला था। अगर उनको इंजरी ना होती तो एशिया कप में भी उनको ही कंसिडर किया जाता।
बिल्कुल, और बाकी प्लेयर्स के लिए इन्होंने कहा कि रास्ते सबके खुले हुए हैं, जो 25 का स्कोर हमें आईसीसी को देना होता है उसमें हमने शान मसूद का भी नाम दिया था वहां पर।
हम्म जी,
रही बात Sarfaraz, Imad, आमिर, हर कोई कहीं ना कहीं रास्ते हर किसी के खुले हुए हैं, डोमेस्टिक में अच्छा करे वहां पर आपको कहीं ना कहीं मौका मिलेगा। जब हसन अली के हसन अली के बारे में पूछा गया कि एक साल से वो क्रिकेट नहीं खेले वहां पर ओडीआई, तो Imad वसीम का भी बात निकल कर आई, तो Imad को बोल दिया, Imad वसीम तो उससे ज्यादा टाइम हो गया खेले हुए वहां पर।
उससे भी पहले नहीं खेले। हाँ, उन, उनको भी उस, उससे ज्यादा समय हो गया वहां पर खेले हुए, और इसी तरीके से वहां पर हवाला दिया गया कि भाई देखिए आपके पास ज्यादा कुछ बोलने को क्या ही था। हसन अली को उन्होंने कह दिया कि भाई एक्सपीरियंस के बेसिस पर।
इन्होंने बस सारे सवालों के जवाब ऐसे दिए कि भाई आप बोलोगे कि शादाब नवाज का साहब बोल दिया इन्होंने कि
शादाब नवाज, उन्होंने कह दिया कि भाई कि दो साल के पीरियड में उन्होंने अच्छी क्रिकेट खेली है,
अच्छे क्रिकेट करी है इन्होंने, और अगर ये खराब करते तो उसामा मीर आपके पास है, उसामा मीर को आप ट्राई कर लोगे वहां पर।
हैं। अबरार को आपने रिजर्व्स में ऐड करा इस वजह से कि कुछ अगर बहुत ज्यादा ड्रास्टिकली खराब होगा तो आपके पास एक ऑप्शन होंगे, पर उन्होंने कहा कि भाई इन तीनों स्पिनर्स ने ही बहुत समय तक पाकिस्तान को कंट्रीब्यूट करा है।
बिल्कुल बिल्कुल।
दो मैचेस, दो खराब मैचेस, पर यार दो खराब मैचेस कहां आप केवल नेपाल के वर्सेस अच्छा करते हो, उसके बाद खराब ही करा है स्पिनर्स ने तो।
फखर जमान को तो लेकर इन्होंने साफ तौर पर बोला कि ये बड़े मैचेस के प्लेयर है और ये बड़े मैचेस में अच्छा करके दिखाते हैं, और जबकि उनके अभी न्यूजीलैंड के अगेंस्ट इनके रन थे, लेकिन जब हम बात करते हैं एशिया कप में फ्लॉप रहे, वहां पर अब्दुल्ला शफीक ने भी रन करे, तो उन्होंने यही सारी घुमा फिरा के बातें करी है कि भाई जब हम फखर जमान की बात करते हैं अच्छा कर रहे हैं वहां पर, अच्छा करा है इन्होंने, बड़े मैच के प्लेयर है, हसन अली का उन्होंने बता दिया, तो यही लगातार हम बात करते हैं जिसे आपको टीम में रखना होता है तो सारे तर्क आपके पास मौजूद होते हैं, और जिसे आपको टीम में नहीं रखना होता है फिर आपके तर्क वहां पर खत्म हो जाते हैं।
हम्म जी। हम्म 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 बिल्कुल। हाँ, मतलब आपने देखे सबसे बड़े रीजन यही थे कि जो मतलब आपके फेलियर का एक बहुत बड़ा रीजन सामने आया कि स्पिन बॉलिंग डिपार्टमेंट बिल्कुल वीक दिखा। Imad वसीम के नाम की चर्चा हुई, उस पर यही बता दिया कि भाई वो तो चलो कंसिडरेशन में थे ही नहीं कि उनको काफी समय हो गया है, और डोमेस्टिक पे बड़ा जोर डाला राहुल कि डोमेस्टिक क्रिकेट आपको खेलनी पड़ेगी, जो आप all across the globe league खेलते हो उसका प्रश्न।
हम्म। और उन्होंने ये भी बोला कि जो लंका, जो पाकिस्तान के प्लेयर्स एशिया कप में अच्छा नहीं कर पाए, उसकी सबसे बड़ी वजह इन्होंने ये बताई कि यार गर्मी बहुत थी वहां पर और आप लगातार ह्यूमिडिटी कंडीशंस थी वहां पर।
हम्म ह्यूमिड कंडीशंस, हम्म
आपने देखा कि एशिया कप खेले, उससे पहले आप लंका प्रीमियर लीग भी खेले हो, हम टेस्ट सीरीज भी खेले हो, आप अफगानिस्तान की सीरीज भी खेले हो, तो कहीं ना कहीं उन्होंने सारे सिनेरियो वहां पर समझाए कि भाई आप इतनी क्रिकेट खेले हो तो कहीं ना कहीं फटिक, जब हम फटिक की हम बात करते हैं वो फटिक आपको देखने को मिला वहां पर।
टेस्ट सीरीज थी दुबई में, हम्म जी हाँ एग्जॉस्ट हो गए खिलाड़ी, उस चीज का हवाला दिया गया।
हाँ ये चीज, हाँ।
और जो इनकी रिव्यू मीटिंग हुई थी वहां पर भी इस चीज की चर्चा हुई थी राहुल कि वहां पर खिलाड़ी जो पिछले मैनेजमेंट है उन्होंने खिलाड़ियों को सही तरीके से मैनेज नहीं करा, उसकी वजह से इंजरी कंसर्न सामने आ रहे हैं।
और हम्म
लेकिन भाई आपको पता चला कि भाई वर्ल्ड कप स्क्वाड में कुछ ज्यादा बदलाव किया, बस एक बदलाव था, वो भी फोर्स चेंज था कि भाई नसीम नहीं होंगे और हसन अली की वहां पर एंट्री हो गई। अबरार अहमद को आपने रिजर्व्स में ऐड करा है और फहीम अशरफ जिनको लेकर इंजमाम ने जी बहुत बार जी
आपको मैंने बोला था उस दिन भी जब फहीम अशरफ की बात हो रही थी कि भाई ठीक है, पर मुझे लगता है ये पाकिस्तान के नकली बेन स्टोक्स हैं, और इसे कहने में कोई मतलब आप बोलोगे कोई दिक्कत नहीं होती मुझे, क्योंकि जब आप उस बॉलर को देखते हो कि ना तो वो प्रॉपर बॉलर है, ना ही वो प्रॉपर बैट्समैन बन पाया, और ऐसे नहीं कि मौके नहीं मिले, इनफ मौके आपको मिले, पर आप कहीं ना कहीं अपनी एबिलिटी वहां पर दिखा नहीं पाए।
हम्म हाँ। हम्म जी पूरे मौके मिले
जब हम बात करते हैं एबिलिटी की आपकी,
जी। और वहां पर जैसे Sarfaraz के नाम का जिक्र हुआ तो आपको पता है कि आप इसी कॉम्बिनेशन को बैक कर रहे थे, सलमान अली आगा को ही मौका मिला।
यार देखो बात ये थी कि जो उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस से चीजें निकल कर आई है, इन्होंने टीम को बचाया है, इन्होंने टीम को सपोर्ट किया है, और कहीं ना कहीं जब हम बात करते हैं उन्होंने साफ तौर पर बोला है कि जब हम चर्चा करते हैं बाबर आजम हमारे साथ थे, मिक्की आर्थर, और सिर्फ कोच, कप्तान और जो आपके चीफ सिलेक्टर है उनके बीच ही वहां पर बातचीत होती है कि आपको टीम क्या सिलेक्ट करनी है।
हम्म जी। जो मोहम्मद आमिर का सवाल था उसको बहुत आराम से इन्होंने क्या कहते हैं कि ज्यादा कुछ कंट्रोवर्शियल ना हो।
हाँ कि मोहम्मद आमिर बड़े अच्छे प्लेयर रहे हैं, पाकिस्तान को चैंपियन भी बनाया, पर कहीं ना कहीं आप बोलोगे कि उन्होंने इस तरीके से सवालों से बचते हुए दिखाई दिए।
हाँ हम्म
और देखो इंजमाम इंजमाम उल हक जो कुलदीप यादव को लेकर भी इनसे सवाल किया गया, जब हम बिल्कुल साफ तौर पर बोला कि मैं कुलदीप को तो भाई चुन ही नहीं सकता ना यहाँ पर।
उन्होंने कह दिया उन्हें डोमेस्टिक खेलने की जरूरत है कि हाँ कि कुलदीप को तो मैं चुन नहीं सकता भाई, कि मैं तो शादाब और नवाज पे कह सकता हूं। हम्म तो इस तरीके की चीजें वहां पर हुई। मोहम्मद आमिर को लेकर यह कह दिया गया क्वालिटी प्लेयर रहे हैं, लेकिन आपको भी डोमेस्टिक खेलना पड़ेगा। डोमेस्टिक पर बहुत ज्यादा एम्फसाइज करा, फोकस करा कि जो आप लीग्स खेलते हो उनसे नहीं, आप pakistan cricket के लिए भी कंट्रीब्यूट करोगे तब आपका नाम आएगा राहुल वहां पर। इसी वजह से Imad वसीम का भी नाम वहां पर आप कह सकते हो उसमें जिक्र करा और इस तरीके से वहां पर हवाला दिया गया कि ये जो आपका कॉम्बिनेशन है, दो मैचेस इस टीम को बहुत ज्यादा खराब नहीं कर देती हैं। पाकिस्तान दो साल में अच्छा क्रिकेट खेलता हुआ आया। अब इंजमाम को यही लग रहा है, उन्होंने तो ये कहा कि भाई इस टीम को ही बैक करेंगे।
भाई बात यह कि अभी कुछ नहीं, जब आपको पता है कि जब पाकिस्तान अगर जीत गया तो ठीक है, अगर पाकिस्तान हारता तो कहीं ना कहीं सारी चीजें आपके ये निकल कर आ जाएगी।
हम्म बिल्कुल।
इंजमाम उल हक आपके चीफ सिलेक्टर से हट जाएंगे, बाबर आजम आपके कप्तानी छोड़ देंगे, सारी जो हम बात करते हैं सारे चर्चाओं पर विराम लग जाएगा आपका, विराम लग जाएगा वहां पर।
हम्म विराम लग जाएगा। और कहने का सोशल मीडिया पे एक बड़ी नई चीज आ जाएगी कि ये वर्ल्ड कप इलेवन नहीं थी, ये फ्रेंडशिप इलेवन थी कि दोस्ती यारी कर लेकर।
बिल्कुल दोस्ती इलेवन नहीं, मैं कह रहा हूं कम से कम एक दो प्लेयर तो आप चेंज कर सकते थे, नो डाउट। वहां पर सर्फ मैं चलो मोहम्मद आमिर के पक्ष में आपने नहीं सिलेक्ट किया, कोई बात नहीं, पर जब हम बात करते हैं आपके Imad वसीम की या फिर हम बात करते हैं आप देखते हो वहां पर Sarfaraz अहमद की, मोहम्मद हारिस आपने एसीसी इमर्जिंग एशिया कप में देखा, मुझे इंप्रेसिव नहीं लगे वहां पर, मुझे नहीं लगा कि भाई वो बंदा कर पाएगा।
हाँ कोई दिक्कत नहीं। Sarfaraz की नहीं लगे। हम्म
लेकिन Sarfaraz अहमद, बात क्या होती है एक्सपीरियंस की, जब आपको बड़े इवेंट खेलने होते हैं, बड़े टूर्नामेंट होते हैं, आप एक्सपीरियंस के साथ जाते हो, लेकिन वो एक्सपीरियंस आपकी टीम में नजर ही नहीं आया, नजर नहीं आ रहा।
एक्सपीरियंस बिल्कुल। हसन अली को आपने इसलिए पिक करा है।
हाँ, हसन अली के लिए तो एक्सपीरियंस आपका आ गया, पर बाकी के लिए आपका एक्सपीरियंस नहीं आता है।
हाँ नहीं सामना है
तो वही है, जब आप चाहे इंडिया की बात करें चाहे पाकिस्तान की बात करें, वहां पर हमारे स्कोर काफी अच्छा लग रहा है, पर जब पाकिस्तान के स्कोर की हम बात करते हैं, बड़ी संभावना है वहां पर, बड़ा मुश्किल लगता है मुझे टॉप फोर में कि इस स्क्वाड के साथ ये टीम टॉप फोर में वहां पर क्वालिफाई कर पाएगी।
जी। जी, मतलब गलतियां वहां पर हैं, खामियां वहां पर हैं, लेकिन फिलहाल जी यही था एनालिसिस पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस का। जैसे कि हमने आपको बताया, इंजमाम उल हक वहां पर डिफेंड करते हुए नजर आए कि जो हमने कॉम्बिनेशन बैक करा है यही पाकिस्तान के लिए बेस्ट कॉम्बिनेशन है। अब तो समय ही बताएगा, जैसे राहुल ने बताया कि भाई समय बताएगा, रिजल्ट आए तो सब अच्छा है, नहीं आए तो आपको बताया भाई फिर तो क्रिटिसिज्म पूरा होता है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। फिलहाल मैं लेता हूं इजाजत। जय हिंद, जय भारत।
जय भारत।